हिमाचल प्रदेश में 23 और 24 अगस्त को मौसम ने कुछ राहत दी लेकिन अब मौसम फिर से बदलने लगा है 25 अगस्त से मौनसून एक बार फिर से अक्टिव हो जाएगा और इस दोरान प्रदेश के कई हिस्सों में भारी बारिश की संभावना जुताई गई है मौसम विज्ञान केंद्र ने आने वाले दिनों के लिए कई जिलों के लिए यलो अलर्ट जारी किया है 25 अगस्त को शिमला, सोलन और सिर्मौर जिलों में भारी बारिश की चेतावनी दी गई है इसके बाद 26 अगस्त को चमबा, कांगडा, सोलन, सिर्मौर और शिमला जैसे जिलों के लिए भी यलो अलर्ट जारी किया गया है 27 अगस्त को और ज्यादा जिलों में भारी बारिश की संभावना है इनमें उना, बिलासपूर, हमीरपूर, चमबा, कांगडा, मंडी, सोलन, शिमला, सिर्मौर और कुलू जैसे जिले शामिल है इस साल मौनसून के दोरान हिमाचल प्रदेश में कुल मिलाकर 21 प्रतिशत कम बारिश हुई है हाला कि अगस्त महीने में बारिश ज्यादा हुई, बता दे, 8 प्रतिशत से ज्यादा बारिश अगस्त में रिकॉर्ड की गई ये बदलाव मौसम की मौजूदा स्तिती की वज़े से हो सकता है, जो आने वाले दिनों में और ज्यादा बढ़ सकता है हम आपको पिछले 24 घंटों में प्रदेश में कई लाकों में दर्ज के गए तापमान के आंकडे बता देते हैं उना में सबसे ज़्यादा तापमान 34.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया शिमला का तापमान 24 डिग्री सेल्सियस रहा, इसकी अलावा सुंदरनगर में 32.2 डिग्री भुंतर में 34.4 डिग्री, कलपा में 23.8 डिग्री, धर्म शाला में 27.8 डिग्री, सोलन में 39.2 डिग्री मनाली में 26.5 डिग्री, कांगडा में 33 डिग्री, मंडी में 31.2 डिग्री, बिलासपुर में 33.1 डिग्री, हमीरपूर में 32.7 डिग्री, चंबा में 32.7 डिग्री, दलहाउजी में 22.2 डिग्री, कुरफी में 21.9 डिग्री और रिकांग पियो में 30.6 डिग्री सेल्सियस तापमा मौसम विभाग की ओर से जारी किये गए अलर्ट की अनुसार आने वाले दिनों में भारी बारिश का सिलसिला जारी रह सकता है। बारिश सिर्फ फसलों को नुकसान ना पहुँचे। राज्य के नागरिकों को सलहा दी जाती है कि वो मौसम की अपडेट पर नज़र रखे और किसी भी आपात स्तिति के लिए तैयार रहे।